मेरा जन्म उस हर दिन होता है जब किसी आंदोलन में एक पीड़ित को न्याय मिलता है। उस दिन उसके भीतर से जो आवाज़ आती है, एक नए, एक पुनर्जन्म होता है। तो जब जब हमें एक किसी आंदोलन में न्याय मिलता है, पीड़ित को इंसाफ मिलता है तो सोच लीजिए हम लोग का पुनर्जन्म होता है और जहाँ मैटर बड़े होते हैं, वहाँ हम बीमारी के बावजूद भी खड़े होते हैं। तो उसी कारण जाना पड़ा कि बेरमो के खदान से साढ़ू जी के माध्यम से सौ करोड़ लेना है, साढ़ू यानी मुख्यमंत्री के साढ़ू, बेरमो के विधायक। हाँ इस बात को भी आप लोग भी जान लें। बागमारा खदान में पचास करोड़ टारगेट है, झरिया के खदान में मेरा बीस करोड़ का टारगेट है, उसका उदाहरण है, देख लीजिए जीटी रोड में एक सौ कोयला का गाड़ी पकड़ाया हुआ है। अब बताइए जीटी रोड ये तोपचांची लगभग सातवां या आठवां थाना है, जहाँ से कोयला उठता है, यहाँ अगर पकड़ाया है तो बाकी सात थाना में क्या लोग, मैंने जो पदाधिकारी थे वो झक मार रहे थे, क्या कर सरकार आपके द्वार में जो आप दो लाख ढाई लाख रुपये खर्चा कर रहे हैं, उससे बेहतर अच्छा है कि पाँच पंचायत को मिलके दस लाख रुपया खर्चा करे, पंद्रह लाख रुपया खर्चा करे और एक छोटी कुटीर उद्योग का निर्माण करे, जहाँ
जयराम महतो के पास में क्या ऐसा ब्लू प्रिंट तैयार है जो आप कह रहे हैं कि लूट की छूट है, उस लूट की छूट को रोकेंगे या फिर या फिर जयराम महतो जब बन जाएँगे तो उसी काली कमाई में भी अपना भी महतो का ये बात का डर तो होगा ना कि अगर सबसे ज़्यादा सांसद BJP के पास है तो उससे कैसे हम टैकल करें।
देखिए जितने भी
जयराम महतो से हम लोग मिलने के लिए आए हुए हैं और TIGER jairam mahato Jharkhand के सबसे प्रसिद्ध पॉपुलर नेता में से एक है। इन दिनों TIGER jairam mahato 45 दिनों के रेस्ट में है। आइए TIGER jairam mahato से मिलते हैं और जानते हैं कि इनका हेल्थ कैसा है और आगे 2024 के लिए रणनीति क्या है, क्योंकि जब भी नया साल आता है तो हर इंसान का एक कुछ ना कुछ लक्ष्य होता है, कुछ ना कुछ एम होता है और उस एम को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं लोग। तो सबसे पहले TIGER दा, आप बहुत दिनों से बीमार चल रहे थे, 45 दिनों की बेड रेस्ट में थे, लेकिन अचानक कल देखे आप डीसी ऑफिस में नजर आए।
देखिए, चूँकि समस्या विकराल थी, विकट समस्या थी, हमारे प्रवासी मजदूर संकट की स्थिति में हैं, तो जाहिर सी बात है ऐसी परिस्थिति में अपने 45 दिन के रेस्ट को भुलाकर उन 45 मजदूरों के लिए हमें उपायुक्त कार्यालय आना पड़ा। गिरिडीह का उपायुक्त कार्यालय भी गए थे, हजारीबाग उपायुक्त कार्यालय भी गए हैं। तो जब मुद्दे ऐसे आ जाते हैं जहाँ मैटर बड़े होते हैं, वहाँ हम बीमारी के बावजूद भी खड़े होते हैं, तो उसी कारण जाना पड़ा।
तो क्या पॉजिटिव रिस्पांस, क्या रिस्पांस मिल पाया वहाँ पे? जो क्योंकि ये एम्बेसी का विषय है तो इसमें आंदोलन वगैरह का तो कुछ ऑप्शन बनता नहीं है।
नहीं, देखिए, आंदोलन से ही असर बनता है। जो आखिर एम्बेसी कहीं ना कहीं पॉलिटिकल के अधीन है। जब आप आंदोलन करेंगे तो पॉलिटिकल जो लोग हैं, जो पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं, उन पर प्रेशर बनता है। वह अपने साख को बचाने के लिए या फिर अपनी इमेज को धूमिल होने से बचने के लिए वो एक प्रयास करते हैं, एक पॉजिटिव प्रयास करते हैं। और फिलहाल एम्बेसी के माध्यम से भोजन एक टाइम का गया है। आज फिर सुबह बात हुई कि हम लोग को खाना पहुंचा है, तो ये तो, और उन्होंने भी यही कहा कि जब से आप लोग झारखंड में लगातार इस मामले को उठा रहे हैं तभी से ये सकारात्मक पहल हुआ है। तो ऐसा नहीं, हर चीज़ आंदोलन से ही होता है। लोकतांत्रिक देश में आंदोलन से ही हर चीज़ निर्धारण होता है।
तो इस विषय को लेकर के आप लोग मुख्य सचिव या मुख्यमंत्री या राज्यपाल से मिलने का कोशिश कर रहे हैं क्या?
देखिए, मुख्य सचिव से आज सुबह ही हमारी जो नंबर हमको प्रोवाइड हुआ था, टेलीफोनिक बात हुई, लेकिन उनका कहना था कि नहीं, ये मुख्य सचिव का नंबर नहीं है। तो संभव भाई अब हम दूसरा प्रयास करेंगे, वो नंबर हमारे पास है। सुबह ही हम टेलीफोनिक डायल किए थे, लेकिन उधर से रिस्पॉन्स आया कि नहीं, ये उनका नंबर नहीं है। तो फिर हम लोग लिखित प्रक्रिया के माध्यम से उन तक पहुँचेंगे। ऐसा बात नहीं, हम लोग हर जगह संपर्क साध ही रहे हैं।
टाइगर जयराम महतो का कल जन्मदिन था, जन्मदिन का ढेर सारी बधाई एक दिन बाद में ही दे देते हैं। कल आपका देखें पूरा राज्य भर में आपका जन्मदिन मनाया गया, जहां आप मौजूद नहीं थे वहां पे आपका फोटो प्रिंट आउट निकाल करके बड़ा बड़ा खड़ा करके लगाया गया, केक काटा गया। जनता का आपके प्रति इतना प्रेम है, श्रद्धा है, लेकिन आप कल दिखे नहीं कहीं पे केक वेक काटते हुए।
देखिए, चूँकि मैं, मेरा मानना है कि जब हमारे समर्थक हमारे जन्मदिन को मना ही रहे तो हमें तो आ, उन समर्थकों की खुशियों के लिए काम करना चाहिए। और मेरा जन्म आ, उस तिथि को नहीं, मेरा जन्म उस हर दिन होता है जब किसी आंदोलन में एक पीड़ित को न्याय मिलता है। उस दिन उसके भीतर से जो आवाज़ आती है, एक नए, एक पुनर्जन्म होता है। तो मेरा जन्म हर हर एक दिन होता है। आज के डेट में कहिएगा, क्योंकि मैं एक विचारधारा हूँ, तो जब जब हमें एक किसी आंदोलन में न्याय मिलता है, पीड़ित को इंसाफ मिलता है, तो सोच लीजिए हम लोग का पुनर्जन्म होता है और कंटिन्यू। इसीलिए हम लोग का एक एक दिन कोई जन्मदिन विशेष जैसा नहीं है, वो एक केवल लोग मैंने एक तिथि है और वो तिथि के अलावा फ़िलहाल हम लोग के लिए कुछ नहीं है। तो हम लोग को जन्मदिन का से महत्वपूर्ण है जो मुद्दे हैं, जो समस्याएं हैं, उनके लिए कितना लड़ पाते हैं, कितना अपना समय दे पाते हैं और कितना रिजल्ट ले पाते हैं, वो बड़ी बात है।
अच्छा, टाइगर कितने दिनों तक रेस्ट में हो, कब से मतलब फिर पुराने फॉर्म में दिखेंगे?
देखिए, पंद्रह जनवरी के बाद तो संभावना है, हम लोग का शेड्यूल है और दिखेंगे हम लोग।
लगातार पिछले साल इस इस टाइम जो आया था, दिसंबर जनवरी का जो समय आया था, उस समय पारसनाथ का मुद्दा पूरा गरमाया हुआ था। क्या पारसनाथ का मुद्दा सॉर्ट आउट हो गया इस बार भी कुछ टाइप से?
देखिए, हाँ, यथावत स्थिति है। वहाँ जो ट्रैफिक माने यात्रीगण का आना जाना रहेगा, वहाँ जो बाकी और लोग हैं अपनी आस्थाओं का माने उनके जो देवता भूता वहाँ सब स्थापित हैं, उनकी मान्यता भी, उनका भी सम्मान रखा जाएगा। तो जस का तस है, इसीलिए फ़िलहाल तो ठंडे बस्ते में है और वही डिसीजन हुआ है कि सभी की अपनी अपनी आस्था है, सबका सम्मान रखे।
अच्छा, टाइगर जयराम महतो से सभी नेता विधायक लोग अभी काँप रहे, कह रहे हैं कि टाइगर जयराम महतो मेरा वोट काट देंगे, तो आप इसको किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, डर होना स्वाभाविक है। मैंने साफ शब्दों में कहा जाए, वो नेता विधायक अगर उनके मुद्दों के साथ होते हैं तो डर नहीं होता। मुद्दा भी हमारे पास, साफ शब्दों में हमारे पास मुद्दा है, वे लोग मुर्दा हैं। अगर वो जिंदा होते तो उन्हें डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आज देखिए, अभी मान के चलिए राज्य में कई ज्वलंत मुद्दे सामने आए हैं, या फिर प्रवासी पैंतालीस मजदूर हैं, पैंतालीस जिंदगी, कहीं से कोई आवाज़ नहीं उठ रही है। आवाज़ कौन उठा रहा है? जयराम महतो उठा रहा है, JBKSS उठा रही है, हमारे साथ ही उठा रहे हैं। आज चले जाने किसी भी गाँव में, खासकर धनबाद, बोकारो, रामगढ़, कोल्हान, जहाँ कंपनियाँ, फैक्ट्रियाँ हैं, कोल्स हैं, और वहाँ जाके पूछिए कि झारखंड की सरकार किन की है, तो कहेंगे कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री है, उनकी सरकार है। लेकिन पूछे विपक्ष में कौन है, वो विपक्ष का नाम नहीं जानते हैं। जयराम महतो को जानते हैं कि विपक्ष में बैठा है, यही आवाज़ उठाता है, वही लड़का लड़ने के लिए आता है, उसका संगठन लड़ने आता है, वही लोग मुआवजा दिलाता है, वही लोग इंसाफ दिलाता है। कल ही हम लोग हजारीबाग गए थे डीसी यहाँ, लेकिन फिर उसके बाद हम लोग फिर एक श्रम नियोजन का जो कार्यालय है कि वहाँ पर हम लोग पहुँचे, एक रामगढ़ के मैटर था नियोजन का। तो ऐसा नहीं है, हम लोग विपक्ष के रोल में आज हम लोग हैं राज्य में, इस बात को स्वीकारना होगा। आप हमारी आलोचना कर सकते हैं, हमें क्रिटिसाइज कर सकते हैं, हमारी अवहेलना कर सकते हैं, हमें दुत्कार सकते हैं, लेकिन जो सच्चाई ग्राउंड में आ रही है उससे को आप इनकार नहीं कर सकते हैं।
लेकिन सरकार तो कह रही है कि हम घर घर जाके प्रॉब्लम का on the spot sort out कर रहे हैं, सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चला रहे हैं, पंचायत पंचायत में घुस घुस के लाखों का टेंट बना करके हम बीडीओ सीओ विधायक मंत्री विधायक जिला परिषद को बैठा के उनका निवारण कर रहे हैं।
देखिए, अगर मैं उस पर बात करूँगा तो हमारा गाँव में, इन गाँव में भी बहुत सारे लोग हैं, इनके पास वो पर्चियाँ हैं, पाबत्ती हैं, रसीद हैं, आप जाके देख लीजिए। हाँ, उसमें एक ही वो मामला देखते हैं, मैं सॉर्ट आउट ज़्यादा होता है, वृद्धा पेंशन। ये वृद्धा पेंशन काम करता है जन सरकार आपके द्वार में। उसके अलावा आपका ज़मीन का मोटेशन, कोई अन्य जो समस्याएँ हैं, आवास की के लिए कोई आवेदन दिया है, बहुत मैंने दर्जनों, चूँकि विभाग तो तीस बत्तीस को होता है ब्लॉक में, हमारे बीच पीछे मुखिया जी गण बैठे हैं, ये लोग बेहतर जानते हैं, लेकिन वहाँ सिर्फ पेंशन के अलावा जो भी समस्या है वो ठंडे बस्ते में चला जाता है। तो उसी लिए मेरा मानना है कि सरकार आपके द्वार में जो आप दो लाख ढाई लाख रुपये खर्चा कर रहे हैं, उससे बेहतर अच्छा है कि पांच पंचायत को मिलके दस लाख रुपया खर्चा करे, पंद्रह लाख रुपया खर्चा करे और एक छोटी कुटीर उद्योग का निर्माण करे, जहाँ माने मुर्गी पालन हो, या फिर जहाँ मोमबत्ती का निर्माण हो, जहाँ अगरबत्ती का निर्माण हो, जहाँ धूप बत्ती का निर्माण हो, जहाँ पापड़ का निर्माण हो, जहाँ अचार बने। तो इस प्रकार से उन पैसों को छोटे छोटे इकाइयों में इन्वेस्ट करें, छोटे छोटे उद्योगों के माध्यम से। वैसे भी आज के डेट में चूँकि फसल की अगर बात करें तो माने बहियार में फसल होता है, कनारी में होता है, बाद में फसल भी नहीं होने लगा है। तो बाद हमारे पास परती मैंने है, और एक जगह अगर बाद है तो मोटा मोटी वहाँ नहीं करने से भी दस एकड़ ज़मीन आता है। तो उस दस एकड़ में लगभग नहीं करने से भी अगर एवरेज अगर माना जाए तो सौ किसानों की ज़मीन आ जाएगी। तो उन सौ किसानों से ज़मीन को बीस साल के लिए, तीस साल के लिए लीज लिया जाए। तो ये जो बड़े बड़े होर्डिंग लगाने में मुख्यमंत्री या फिर देश के प्रधानमंत्री अपना पैसा बर्बाद कर रहे हैं, वहाँ इन्वेस्ट करें, उन लोगों को ज़मीनें मांगे बीस साल के लिए, और ये बाकायदा एग्रीमेंट हो कि ये ज़मीन में प्राथमिकता उनको मिलेगी जो जो लोग ज़मीन दान देंगे। उसके बाद अगर किसी को प्राथमिकता मिलेगी तो सराउंडिंग का जो एरिया है उसको मिलेगी। ठीक है, विजन होगा ना तो इस देश में, इस राज्य में बहुत सारा रास्ता है, लेकिन यदि आपके पास विजन ही नहीं रहेगा, आपके पास सोच ही नहीं रहेगा कि हमको कुछ बेहतर करना है, तो फिर वही आपको इंतज़ार करना होगा कि बेरमो के खदान से साढ़ू जी के माध्यम से सौ करोड़ लेना है, साढ़ू यानी मुख्यमंत्री के साढ़ू, बेरमो के विधायक, हाँ इस बात को भी आप लोग भी जान लें। तो वहाँ सौ करोड़ हमारा मैंने टारगेट में है, बाघमारा खदान में पचास करोड़ टारगेट है, झरिया के खदान में मेरा बीस करोड़ का टारगेट है। उसका उदाहरण है, देख लीजिए जीटी रोड में, जीटी रोड में लगभग एक सौ कोयला का गाड़ी पकड़ाया हुआ है। अब बताइए जीटी रोड ये तोपचांची लगभग सातवां या आठवां थाना है, जहाँ से कोयला उठता है तो ये सातवां आठवां थाना है। यहाँ अगर पकड़ाया है तो बाकी सात थाना में क्या लोग माने जो पदाधिकारी थे वो झक मार रहे थे, क्या कर रहे थे, सवाल तो बनता है। तो लूट की छूट है भैया, ये कहते हैं ना कि माने इस गंगा में हाथ धो लीजिए या पाप धो लीजिए, मन तो उसी प्रकार यहाँ लूट की छूट है। एकदम जो सक्षम लोग हैं, जो बाहुबली टाइप के लोग हैं, एकदम अपना हाथ माने निकाल सकते हैं इस व्यवस्था में हम हैं। आज एक बात अनुमान बताइए, अनुमान ये तो सौ को एक थाना में पकड़ाया है इसीलिए नज़र में आया है, प्रेस में आया है। ये गोपनीय आंकड़े कहते हैं कि एक दिन में सिर्फ धनबाद जिला में लगभग आठ सौ से हज़ार गाड़ियाँ क्रॉस करती हैं इलीगल रूप से। तो सोच के देखिए एक गाड़ी का दर कितना होगा कोयले का, उसको आप हज़ार से कैलकुलेट कीजिए, उसको फिर आप जाके कम से कम कंटिन्यू आज छः महीने से सात महीने से चल रहा है इतना काम कोयला का, वहाँ से कैलकुलेट कीजिए कितना पैसा मतलब लूट के लोग ले जा रहे हैं, अरबों अरबों से ज़्यादा।
अरबों में।
अरबों से ज़्यादा हमको लगता है कहीं पद और शंख में नहीं चला जाए। जहाँ तक हम लोग पढ़ माने भूल चुके हैं, बचपन में ही हम लोग पढ़ते थे, हम लोग तभी तो खरबे तक जानते हैं, उसके बाद फिर पद माने शंख महासंघ क्या क्या होता है, अश्वनी, तो वहाँ तक का पैसा लूट के लोग ले जा रहे हैं। और आप बोलते हैं कि मैं तो जब सरकार बेहतर हो जाएगी, जब उनकी नीति और नियत साफ हो जाएगी, तो 45 मजदूर नहीं, हम तो चाहेंगे कि पैंतालीस हज़ार मजदूर वतन वापसी आसानी से कर लेंगे, हमारे पास इतना स्कोप है।
अच्छा, जयराम महतो के पास में क्या ऐसा ब्लू प्रिंट तैयार है जो आप कह रहे हैं कि लूट की छूट है, उस लूट की छूट को रोकेंगे, या फिर या फिर जयराम महतो जब बन जाएंगे तो उसी काली कमाई में भी अपना भी
देखिए, जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको क्ला माने बुलाया जाएगा, उनके साथ हमेशा जो सत्ता में सरकार में बैठे लोग हैं वो चर्चा करेंगे, उनको लगातार उनकी जो उस समय जो संविधान की कस्में लिए थे उनको स्मरण करवाया जाएगा और उनसे गुडविल बनाया जाएगा कि देखिए आप जो इस ओहदे के साथ जो पैसा कमा रहे हैं वो पर्याप्त है आपको अपना घर चलाने के लिए। आपकी अगर एक पत्नी है, दो बच्चे हैं, तो उस मजदूर का भी एक पत्नी दो बच्चे हैं और आपके जैसे अधिकारी एक हैं लेकिन उनके जैसे मजदूर हज़ार हैं। तो वह हज़ार ज़िंदगियों को बर्बाद करने, आप अपनी एक खुशी के लिए, एक छोटी सी खुशी को अवैध रूप से पैसा कमाने के चक्कर में आप हज़ार खुशियों को बर्बाद कर रहे हैं। तो अगर हम लोग कन्वेंस करेंगे, क्योंकि पहला काम है कन्वेंस करना, तो हम लोग इस प्रकार का एक बेहतर ब्यूरोक्रेट्स और जो हमारे विधायकगण होंगे या फिर जो साफ शब्दों में सरकार का जो अंग होगा उसके माध्यम से एक बेहतर कम्युनिकेशन होगा। क्योंकि आज लूट की छूट में कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेट्स और विधायिका का रोल है, ये इन दोनों के बीच एक समन्वय बेहतर स्थापित किया जाएगा। और जो निष्ठावान, ऐसा बात नहीं उस भीड़ में आ, उस भीड़ में उन कुछ लोग हैं जो ईमानदार हैं, उनके उनको हम लोग चाहेंगे कि बेहतर तरीके से प्रोत्साहित करेंगे, उनको नेतृत्व में आगे लाने का अवसर करेंगे। तो मुझे लगता है जब समन्वय स्थापित होगा, जब पॉजिटिव चर्चाएं होंगी, तो आ, कुछ ना कुछ स्थितियां बदलेंगी और नहीं तो उसके बाद कठोर कानूनें बनाए जाएंगे। और मैं तो देश से मांग करूंगा कि जिस प्रकार माने एक M L A M P के लिए कोर्ट है जहां उसकी सज़ा का सज़ा के लिए वहां जाते हैं अगर कुछ उन प्रॉब्लम इशू होता है तो, तो ठीक उसी प्रकार ब्यूरोक्रेट्स को लेकर भी एक बेहतर माने अगर कानून बने जिसमें अगर उन दोषी पाए जाते हैं तो त्वरित कार्रवाई होने का चांसेस होना चाहिए। क्योंकि देखिए नेता मंत्री लोग पाँच साल का होता है, लेकिन वो साठ साल के होते हैं। तो आज झारखंड की अगर दशा है तो मेरा मानना है कि उसमें नेताओं के बाद सबसे बड़ा रोल ब्यूरोक्रेट्स का है। और ये मैं काम नहीं, ये तो गांधी जी और सरदार पटेल भी मानते थे कि ब्यूरोक्रेट्स को हटा ही देना चाहिए भारत देश के जो सिस्टम है। वैसे भी अगर आप लॉजिकली बात करें, collector, what is the meaning of collector? Collector का मतलब क्या है? कलेक्ट करना। कलेक्ट मतलब क्या? इकट्ठा करना।
कलेक्ट द प्रॉब्लम.
तो क्या इकट्ठा करते थे कलेक्टर? अगर हम बात हम करें तो कलेक्टर क्या इकट्ठा करते थे ना, कलेक्टर जो उस समय अंग्रेजों के कलेक्टर थे वो गांव-गांव जाकर जो किसानों का लैंड रेवेन्यू थे उसको इकट्ठा करते थे, लूटते थे। कलेक्ट नहीं, कलेक्ट को हम कहेंगे लूटना। तो उस वक्त को कलेक्टर बनाया गया था, वो व्यवस्था आज भी चल रही है, यानी लूटने की व्यवस्था आज भी है। अब आता है कमिश्नर।
ज़िले में होता है हमारा कलेक्टर, डिप्टी कलेक्टर, ऊपर होता है कमिश्नर। अब कमिश्नर का मतलब क्या होता है? कमिश्नर आया कहाँ से, शब्द ध्यान दीजिएगा, कमीशन से। यानी जो कलेक्टर का लूटा हुआ पैसा में फिर कमीशन ले, उसे कहते हैं कमिश्नर। वही व्यवस्था चल रही है। तो महात्मा गांधी और सरदार पटेल तो इसके खिलाफ थे। इसीलिए मेरा मानना है ब्यूरोक्रेट्स को कंट्रोल करना होगा। ब्यूरोक्रेट्स में या फिर जो वे जो लोग हैं उनको एक मापदंड में आना होगा, और नहीं तो फिर बहुत दुर्लभ स्थिति राज्य की होने वाली है। और ये तो हम नहीं कह रहे हैं, बाकायदा जो अनुज कुमार सिन्हा जो बहुत बड़े संपादक हैं, उन्होंने बाकायदा एक बुक ही अपना ब्यूरोक्रेट्स के बयानों पर छापा है। उस बुक्स के एक एक पन्ने कह रहे हैं कि क्या स्थिति झारखंड की होगी।
अन्याय के खिलाफ हमेशा टाइगर जयराम जी खड़े रहते हैं और न्याय दिलाने की बात है तो आप हमेशा लगातार कोशिश में हैं, पिछले दो साल से लगातार लड़ाई कर रहे हैं। पर एक बहुत बड़ा तबका जो ये ये कहें कि सहारा इंडिया परिवार जो कहीं ना कहीं सारे जो झारखंड वासी के पैसा फंसा हुआ है, तो क्या जयराम जी उन सहारा वासियों के लिए दर्द बनकर?
हाँ, इसके बाद जब भी हमारी जो सभाएं होंगी उस पर उस विषय का बखान होगा। बाकायदा हम लोग अपना जो केंद्र कमेटी की हमारी बैठक हुई थी उसमें हम लोग इस बात का चर्चा रखे भी थे कि उस चीज़ पर हम लोग कैसे राज्य स्तरीय व्यापक आंदोलन कैसे कर सकते हैं। चूँकि ज़ाहिर सी बात है सहारा चूँकि राज्य से हटके विषय है, वो केंद्रीय विषय है, तो उस पर हम लोग कैसे आंदोलन कर सकते हैं, इस पर हम लोगों ने चर्चा किया है। और जल्दी एक निष्कर्ष के साथ हम लोग उनके आंदोलन में समर्थन या फिर कहिए योगदान देने के लिए हम लोग शरीक होंगे।
आप जिस क्षेत्र में जाते हैं उस क्षेत्र के प्रतिनिधित्व या दूसरे पार्टी के नेता JBKSS में जुड़कर विधानसभा और लोकसभा चुनाव के लिए टिकट मांग कर रहे हैं, तो वैसे लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कोई फ़ायदा नहीं है। अगर वो स्वार्थ के लिए आए तो हमारे पास स्वार्थ कोई जगह ही नहीं रहेगा, क्योंकि हम लोग सबसे पहला कोर्ट एफिडेविट ही बनवाएंगे। आ, उसके लिए हम लोग भी लीगली तरीके से चर्चा कर रहे हैं कि जो हमारे दल से राजनीतिक नेतृत्व करने के लिए जाएंगे उन्हें अपना जो पेमेंट भी आएगा उस जनता के फंड में देंगे।